अगर आपको पैसों की ज़रूरत है और लोन लेने का विचार कर रहे हैं या पैसा जमा करने के लिए विचार कर रहे हैं तो सतर्क रहिए। मार्केट में फर्जी माइक्रो फाइनेंस कंपनियों की बाढ़ आ चुकी है और इनका चुनाव भी काफ़ी सोच समझ कर कीजिएगा। माइक्रो फाइनेंस कंपनियों के नाम के छलावे में ना आए, यहाँ समूह बनाकर या फिर किसी भी तरीके से जालसाज पूरी सोची समझी रणनीति से लोगों को अपने जाल में फंसाते हैं और लोगों को एहसास नहीं होता। कहीं ऐसा ना हो जाए कि लोन के चक्कर या पैसा जमा करने के चक्कर में ऑनलाइन और ऑफलाइन यानी आपसे मिलकर भी साइबर फ्रॉड हो सकता है, जिसे सीधे साधारण भाषाओं में ठगी कह सकते हैं। ऐसा ही मामला कानपुर से आया है, जिसको हम आपको समझाएंगे। यहाँ समूह बनाकर महिलाओं को लोन दिलाने के नाम पर सौ से अधिक महिलाओं से लाखों की ठगी हो गई।
दस लोगों का ग्रुप बना लीजिए मनी माइक्रो फाइनेंस जो तिवारी मार्केट में है। हम लोग चाहते हैं कि हम लोगों का पैसा वापस कर दीजिए, बाकी हम लोग कुछ नहीं चाहिए, हम लोगों का पैसा दे दीजिए।
जब ठगी का एहसास हुआ तो महिलाओं ने रोड जाम किया। ये तस्वीरें बाकायदा उसी की हैं। देश में डेली सैकड़ों ऐसी घटनाएं हो रही हैं। जब तक लोगों को एहसास होता है तब तक वह जेब काट कर या फिर ताला मारकर फरार हो जाते हैं। दिन हर दिन बढ़ रही साइबर ठगी की घटनाओं को सतर्कता से रोका जा सकता है। रोजगार के लिए एक लाख रुपए लोन दिलाने के नाम पर फाइनेंस कंपनी करीब सौ महिलाओं से लगभग चार लाख रुपए लौटकर कानपुर से फरार हुई। ये मामला पूरा हम आपको समझाते हुए बताएंगे कि किस तरीके से आपका कोई भी ज़िला हो, कोई भी क्षेत्र हो, कोई भी प्रदेश हो, आपके आसपास भी ऐसी कुकुरमुत्तों की तरह उगाई फाइनेंस कंपनियां या संस्थानें होंगी जिनकी नज़र आपके रुपयों पर होगी। किसी न तरीके से, किसी न किसी तरीके से आपसे ये फ्रॉड कर रही होंगी। यहाँ पूरा मामला तब आता है जब लोन के लिए महिलाएं जाती हैं और कंपनी पर ताला लगा मिलता है। कर्मचारियों के फ़ोन करने पर महिलाओं को नंबर बंद मिलता है, जिसके बाद उन्हें ठगी का एहसास हुआ। महिलाओं ने किदवई नगर थाने में शिकायत दर्ज कराई, लेकिन कार्रवाई न होने से नाराज महिलाओं ने आप देख सकते हैं रोड पर जमकर हंगामा शुरू कर दिया है। हंगामे की सूचना पर पुलिस पहुंची और कार्रवाई का आश्वासन दिया। पूरा मामला जूही क्षेत्र का है। यहाँ की निवासी अर्शदी बेगम ने बताया है कि तिवारी मार्केट में मनी माइक्रो नाम की फाइनेंस कंपनी थी, जिसके विजय नाम के कर्मचारी ने 10 महिलाओं का समूह बनाकर प्रत्येक महिला को रोजगार के लिए एक एक लाख रुपया लोन दिलाने की बात कही, जिस पर कॉलोनी निवासी ग्रुप लीडर रेशमा, मुस्कान, ममता, फराह, गुड़िया, शबनम समेत दस दस महिलाओं ने अलग अलग करीब दस बारह समूह बना लिए। महिलाओं ने एक लाख रुपए लोन के एवज में तीन तीन सौ रुपये फाइल चार्ज बताया। जब फाइल चार्ज तैयार हुआ फिर आगे चार हज़ार रुपये पहली किस्त के रूप में जमा की बात कही। कहा पहले किस्त का पैसा जमा होगा, फिर एक एक लाख रुपया अकाउंट में आएगा। महिलाओं ने कहा ठीक है, जब किस्त जमा करनी है चलिए हम पहले जमा कर देते हैं, एक लाख रुपया आएगा, उससे चार दिन की बात है, एडजस्ट हो जाएगा। महिलाओं ने बताया पैसा जमा करने के बाद शुक्रवार को वो फाइनेंस कंपनी में लोन स्वीकृत होने के बाद लेने गई तो शुक्रवार को महिलाओं को झटका तब लगा जब किराए पर लिए गए कंपनी के ऑफिस में ताला लगा मिला। काफ़ी इंतज़ार के बाद कर्मचारियों के न आने पर महिलाओं ने कर्मचारियों को फ़ोन करना शुरू किया, सबके नंबर एकाएक बंद हो गए। ये ठगी का मामला ऐसे आपके क्षेत्रों में chitfund company या तमाम तरह की कंपनियों के नाम पर होता आया होगा या हो रहा होगा। सतर्क रहें, जिस पर महिलाओं को ठगी का एहसास हो गया। चलिए जल्दी हुआ। आरोप है कि किदवई नगर थाने में शिकायत करने के बाद पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की, जिस पर आक्रोशित महिलाओं ने फाइनेंस कंपनी के बाहर रोड पर जमकर हंगामा शुरू कर दिया ताकि लोगों को जानकारी हो और प्रशासन तक पहुंचने के बाद उन्हें न्याय मिले। हंगामे की सूचना पर किदवई नगर पुलिस मौके पर पहुंची। थाना प्रभारी प्रदीप सिंह ने कहा है कि जांच कर कार्रवाई की जा रही है, लेकिन महिलाओं ने कई और आरोप लगाए हैं। चलिए, आरोपों की बातें आरोपों में होती हैं, लेकिन ये ठगी का एक तरीका है और ठगी के अलग-अलग तरीके भी होते हैं। लेकिन जब साइबर ठगी ऑनलाइन हो या ऑफलाइन, जब तक पुलिस एक ठगी के तरीके का पता लगाती है, ठग महाठग नया तरीका ईजाद कर लेते हैं। इन दिनों माइक्रो फाइनेंस साइबर ठगों का नया ब्रह्मास्त्र बनकर उभरा है। फर्जी माइक्रो फाइनेंस कंपनी बनाकर न्यूनतम इंटरेस्ट रेट पर पाँच हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार तक का त्वरित लोन देने का झांसा देकर लोगों के साथ ठगी किया जा रहा है। और ठगी के मामले प्रकाश में आने के बाद कई लोगों की तो गोपनीयता का उल्लंघन करके उनके वीडियो या ऑनलाइन मामले में दस्तावेज अपलोड करके कूट रचित करके बहुत कुछ किया जाता है। उस मामले में तो साइबर ठगी से बचने के लिए विशेषज्ञों ने सलाह दी है, बिना सरकारी मोहर के सत्यापित किसी भी चीज़ को और बिना जाने पर के किसी को गैलरी में अलाउड ना दीजिए। लेकिन जब ये मामला ऑफलाइन हो जाता है तो लोग झांसे में आ जाते हैं, क्योंकि ये आसपास फाइनेंस कंपनी या किसी कंपनी से जुड़े ऐसे व्यक्ति को एजेंट बनाकर भेजते हैं जिसके झांसे में क्षेत्र का प्रभाव होने के चलते लोग आते हैं। ठगी का एहसास शायद उन्हें भी नहीं होता है। इसके बाद फिर एक एक करके पहले तो आसान किस्तों में चीज़ें दी जाती हैं, बाद में जाल फंसाकर जब पैसा ज़्यादा हो जाता है तो ये कंपनियां फरार हो जाती हैं। उसके बाद निन्यानवे फीसदी आज तक का लगभग जितने केस फ्रॉड के हमारे पास आए हैं उनमें से निन्यानवे प्रतिशत लोग तो अप्लाई ही नहीं कर पाते। एक परसेंट संघर्ष जो झाड़ू और जो इसलिए लड़ाई करते हुए इधर उधर का चक्कर लगाते हैं, मामला दर्ज कराते हैं या उनका अमाउंट बड़ा होता है, तब कहीं कुछ की गिरफ्तारी होती है। लेकिन मिलता कितना है, दो चार परसेंट को, बाकी का तो पैसा राम नाम हो जाता है, राम नाम सत्य हो जाता है। ये एक प्रचंड सत्य है। ऊपर से नीचे तक और अदालत की जटिल प्रक्रिया, न्याय मिलने में देरी, इसके लिए बहुत चीज़ें जिम्मेदार हैं। खैर, ऐसे मामलों से बचें, सतर्क रहें। आपने कई स्क्रीनशॉट देखे, वीडियो देखे, सब चीज़ को समझ गए होंगे कि किस तरीके से इस फ्रॉड को अंजाम दिया जाता है। सावधान रहने में भलाई है। किसी भी प्रकार के झांसे में, चाहे वो समूह के नाम पर हो, माइनेंस फाइनेंस कंपनियों के नाम पर हो या चिटफंड कंपनियों के नाम पर हो। बड़ी बड़ी चिटफंड कंपनियां इस युग में धरशायी हो गई हैं। तो छोटे नाम वाले छोटे छोटे ठग नए ना रूप भेष बदलकर बहरूपिया बनकर ठगने का गोरख धंधा जारी कर रखे हैं। इन गोरख धंधों में जितनी जल्दी हो एहसास होने के बाद अगर फंसे हैं तो निकल आएँ, अगर निकले हैं तो ना फंसे। विशाल की रिपोर्ट में आपको ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलते रहेंगी। इसके लिए चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें। देसी सिंपल अंदाज में, ज़्यादा एडिटिंग एडिटिंग नहीं, क्योंकि हमें तथ्यपूर्ण आप तक बात पहुंचानी है।
ऐसी ही अन्य महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। जय।